समस्कार, सत्र दो में आज हम जानेंगे कुपोशन क्या है एवं बच्चे के स्वास्त पर कुपोशन का प्रभाव इस सत्र को सीखने का उद्देश्य इस सत्र को सीखने के अंत्र में प्रतिभागी जान पाएंगे कुपोशन की परिभासा एवं उसके प्रकारों को कुपोशन के कारणों को बच्चे के स्वास्तेवं जीवन पर कुपोशन का क्या प्रभाव पढ़ता है अती गंभीर कुपोशन यानी S.A.M. Sam एवं मध्यम गंभीर कुपोशन M.A.M. Man क्या है तो आईए एक एक कर इसे हम जाने सबसे पहले कुपोशन क्या है एवं कुपोशन के कू čक्र कुपोशन एक सामानीं सब्द है जो अनुप यूक्त या और पर्याप्त आहार के कारण होने वाली शारीरी किस्थिति के लिए प्रियोग किया जाता है अधिकांश्त ये और परियाप्त आहार खराब आउशोषन या पोशक ततों के अत्याधिक कमी से उत्पन्न अल्प पोशन को प्रदर्शित करता है अति पोशन भी एक प्रकार का कुपोशन है जो भोजन के अधिक मात्रा के सेवन से उत्पन्न होता है व्यक्तिगत रूप से अति कुपोशन का अन्भौ तब होगा जब उचित मात्रा में गुणवत्ता वाले आहार को लंबे समय के लिए सेवन ना किया जा रहा हो एक कुपोशित एवं अनिमिया से गरशित किशोर बड़ी होकर एक कुपोशित माता बनती है यानि हम कह सकते हैं कि एक कुपोशित एवं अनिमिया से गरशित किशोरी बड़ी होगी तो एक कुपोशित माता बनेगी एवं कुपोशित बच्चे को जन्म देती है इस प्रकार कुपोशन कुचक्र पीढ़ी दड़़ी चलता रहता है समर अभियान के तहर इस कुपोशन के कुचक्र को तोड़ने का प्रयास किया जाएगा अब हम जानते हैं कि कुपोशन की प्रकार क्या है कुपोशित बच्चों के शरीर मान दंड सामाने बच्चों के तुलना में कम होती है यानि उनके जो मापदंड होते हैं वो जो सामाने बच्चे होते हैं उनकी तुलना में कम होती है इसको तीन भाग में हम बाट सकते हैं पहला कम वजन यानि अंडरवेट दूसरा दुबलापन एक्यूट मालनूट्रिशन तीसरा ठीगनापन या नाटापन जिसे स्टंटिंग कहते हैं सबसे पहले कम वजन उम्र के अनुसार कम वजन उम्र तथा लिंग के अनुसार कम वजन वाले बच्चे अंडरवेट कहे जाते हैं बच्चों में कम वजन वर्तमान या लंबे समय से कुपोशन के कारण हो सकता है दुबलापन लंबाई उचाई के अनुसार वजन कम होना इसे गंभीर कुपोशन कहते हैं ये वर्तमान या लंबे समय से कुपोशन के परिनाम स्वरूप वजन में भृधी की कमी या वास्तविक वजन घटने के कारण होता है एक दुबला कमजोड बच्चा तथा पतला दिखता है और धीरे धीरे उसके शरीर से वशा तथा मानस्पेसियां घट जाती है यानि जो एक दुबला पतला बच्चा होता है वह कमजोड एवं दुबला पतला तो दिखता ही है धीरे धीरे उसकी शरीर की जो मानस्पेसी और जो वशा है वो घटने लग जाती है एक दुबला बच्चा ही अती गंभीर कुपोशित बच्चा है जिसके मृत्यू या बीमार पढ़ने की अधिक संभावना है इसके कारणों से सम्मिलित हैं शरीर की अविशक्ता अनुसार कम अहार, खाना, अनुजित खान, पानव्यवहार, बीमारी, संक्रमन या इन कारकों के सम्मिलित प्रभाव अब अंत में हम देखते हैं ठीगने पन को उम्र के अनुसार लंबाई, उचाई का कम होना, इसे ठीगनापन कहते हैं यह लंबे समय से कुफोशन से व्रिधी ना होने का सूचक है स्टंटिंग के कारण प्राय विलंब से मानसिक विकास पढ़ाई में पिछडापन एवं बौधिक शमता में कमी आती है जीवन के प्रथम हजार दिवस यानि गर्वधारन से जन्म के पहले दो वर्ष तक के दोरान मा तथा शिशू का सही पोशन एवं संक्रामक विमारियों से बचाव ठीगनेपन की रोगत हम कर सकता है अब हम देखते हैं कि कुपोशन के प्रमुख कारण क्या है तो इसके भी तीन कारण है तातकालिक कारण और प्रत्यक्ष कारण एवं अन्यकारण तातकालिक कारण में बोजन की और परियाप्त उपलब्धता वह खराब और शोशन और परियाप्त आहार का सेवन एवं संक्रामन या फिर रोग का होन और प्रत्यक्ष कारण माताओं और बच्चों के लिए और परियाप्त देखभाल और परियाप्त स्वास्त सेवाएं और और स्वास्त वातावरण साफ सफाई की कमि अन्य कारणों में और परियाप्त सिक्षा, आपात कालिन इस्थिती, उदारण, बाल, सुखा तथा भुकम पादी, आधिक संरचना या संसाधन कुपोशन पर कई कारणों का प्रभाव पड़ता है जो पोशन इस्थिती को विविन अस्तरों तक प्रभावित करती हैं जिसमें हमने जाना तात कालिक कारण, और प्रत्यक्ष कारण तथा अन्य कारण, अब एक एक को हम थोड़ा सा विश्थार से देखते हैं तात कालिक कारण, और परियाप्त आहार तथा बीमारियां जो सीधे बच्चे के स्वास्थ को प्रभावित करती है और परियाप्त आहार लेने आहार में विवित्ता की कमी, कम और शोषन या पोशक ततों के अत्याधिक कमी तथा बार बार बीमारी के संक्रमन के कारण को पोशन होता है इन कुपोशनों को हम और प्रत्यक्ष कारणों से भी समझते हैं जो परिवार या समुदाय को प्रभावित करते हैं अलग-अलग परिवारों तथा समुदायों में यह कारण भी नभीन प्रकार के होते हैं इन्हें हम तीन वर्गों में बाढ़ते हैं आहार की कम उपलब्जता, माताओं तथा बच्चों को और पर्याप्त देखवाल तथा और पर्याप्त सेवा हैं एवं औस्वस्त वातावरण ये एक दूसरे से संबंदित हैं और एक छेत्र पर प्रभाव डालने वाली क्रिया दूसरे छेत्र पर विशिस्ट प्रभाव डालती है अन्य कारणों में वे कारण हैं जो पूरी समाज पर प्रभाव डालते हैं किन्तु समाज के अंदर बिभिन समुहों पर इनका कम या अधिक प्रभाव पड़ता है इसके अंतरगत निम्नकारण है जैसे आर्थिक कारण जिसमें भोजेपदार्थों की मुल्ले वरिधी, राजनेतिक सामाजिक एवं आर्थिक कारण जैसे गरीबी, समाज में निम्नस्थान तथा सामाजिक बहिशकार, वैचारी कारण जैसे संस्कृती एवं परमपरागत जन्म के समय कम वजन आहार की मात्रा, विवित्ता, बारंबार्ता और आहार देने के गलत तरीकों के कारण बच्चों के कुपोशित होने की संभावना अत्यादिक बढ़ जाती है। जाती है शरीर में पोशक ततों की आवसक्ता बढ़ जाती है और पोशक ततों का आवसोर्शन कम होता है जिसके कारण बच्चे की पोशनात्मक इस्तिती और डैनिय हो जाती है इस प्रकार बच्चा एक दुस्चक्र में फंस जाता है एक कुपोशित बच्चा जिसकी रोगों से लड़ने की छमता कम होती है वो अधिक समय तक भी मार रहता है और कुपोशन की गंभीरता और अधिक बढ़ जाती है तथा रोगों से लड़ने की छमता घट जाती है और या दुष्चक्र चलता रहता है और इसे ही हम कुपोशन तथा संक्रमन का दुष्चक्र कहते हैं बच्चे के स्वास्त और जीवन पर कुपोशन के क्या प्रभाव होते हैं अब हम इसे देखेंगे कुपोशन के कारण बच्चे के जीवन और स्वास्त पर पढ़ने वाले प्रभाव कम शारीरिक व्रिधी, कम वर्धिक विकास्त, संक्रमन एवं मृत्यू के जोखिम में व्रिधी पांच वर्षे कम उम्र के बच्चों में होने वाली मृत्यू के कारणों में कुपोशन का अत्याधिक योगधान है क्योंकि कुपोशित बच्चों में बीमारी का संक्रमन होने की अधिक संभावना होती है अता बार बार बीमार पड़ते हैं और उन्हें पुना स्वस्त होने में काफी समय लग जाता है सामाने पोशन इस्थिती वाले बच्चों की स्टूलना में कुपोशित बच्चों को सामाने बिमारियां जैसे दस्त निमोनिया आधी से लगबग 9 से 11 गुना मृत्यू का खत्रा अधिक होता है अब हम जानते हैं सैम और मैम के बारे में कि ये क्या है इसेम सैम यानि अती गंभीर कुपोशन मैम यानि मध्यम गंभीर कुपोशन को दो स्रेणियों में वर्गित किया जाता है सैम और मैम सैम की स्रेणि में वे बच्चे आते हैं जिनकी लंबाई उचाई के अनुसार बहुत कम वजन यानि 3SD से नीचे HD स्कोर होता है या दोनों पैरों में गड़्े पढ़ने वाली सूजन एडिमा इम एम मैम इसमें ऐसे बच्चे जिनकी लंबाई उचाई के अनुसार 3SD से 2SD के मध्य होता है उन्हें इस रेणि में वर्गिक्रित किया जाता है अति गंभीर कुपोशित बच्चों पर तुरंद ध्याम देने की अवशक्ता क्यों है इन बच्चों को रोग प्रतिरोधक शमता कम होती है और उन्हें बीमारियों के संक्रमन के सम्हावना अधिक होती है सामाने बालवस्था बीमारियों के कारण गंभीर कुपोशित बच्चों को मुरित्यू का 9 गुणा खत्रा अधिक होता है लगभग 85-90% सैम बच्चों का उप्चार आंगनवाडी केंद्र स्तर पर हो सकता है लगभग 10-15% सैम बच्चों में कम भूख और अधिक चिकित्स की ये जटिलता होती है जिने कुपोशन उप्चार केंद्र MTC में भरती कर उप्चार करने की अवशकता होगी अतिगंभीर कुपोशित बच्चों का उगनवाडी स्तर ये विशेश उप्चार केंद्र आधारित देखवाल एवं प्रबंधन कारेक्रम क्यों आवश्यक है अब हम इसे जानते हैं विवेना अधियानों से पता चलता है कि सैम बच्चों के STC आधारित देखवाल एवं प्रबंधन कारेक्रम को स्विकार्यता समुदाई में अधिक है इसके निम्नलिखित सिधानत है अधिक से अधिक लोगों एवं परिवारों तक पहुँच यानि STC आधारित देखवाल एवं प्रबंधन कारेक्रम को इस प्रकार बनाया गया है जिससे कि उन बच्चों एवं उनकी देखरेक अच्छी तरह से हो सके यानि उन बच्चों तक सेवाओं की पहुँच हो जिने सेवाओं की अत्याधिकार्य शक्ता है समय बधता, STC आधारित देखवाले वं प्रबंधन कारेक्रम का उत्तेश सेम बच्चों की समय पर पहचान करना और अतिरिक्त चिकित्स किये जटिलताओं का गंभीर रूप धारन करने से पहले ही उपचार सुनिश्चित करना है उपर देखवाल या कारेक्रम उन सेम बच्चों के लिए है जिनका उपचार समुदाय घर पर किया जा सकता है उन्हें सरल प्रभावशाली तथा बिना MTC में भरती किये हुए सुलब देखवाल उपलब्द कराता है और उन सेम बच्चों को समय पर पहचान कराता है जिनको चिकित्स की है यानि MTC में भरती होने की अवशक्ता होती है पुर्ण उपचार देने में सक्षम STC आधारित साम कारिक्रम ये सुनिश्चित करता है कि बच्चे उपचार एवं फॉलो अप के लिए तब तक कारिक्रम में रहते हैं जब तक की वे पूरी तरह से ठीक नहीं हो जाते स्थानिय शमताओं के निर्माण और मौजूदा स्वास्त और ICDS अंगनवाडी केंद्रप्रणाली और सेवाओं के अंतरगत कारिक्रमों को एकिक्रित करके ये सुनिश्चित किया जाता है कि प्रभावी उपचार तब तक उपलब्द हो जब तक बच्चे को इसकी आवशक स्यामता है इसके अतिरिक्त स्याम का इस्टि सी आधारित प्रबंधन कारिक्रम के साथ एक एक उपवित है जिसके अंतरगत रक्षन, प्रोथसाहन, स्तनपान, पूरकाहार एवं साफशफवायादी के लिए स्वास्त सिक्षा सामील है अब हम यह जानते हैं कि अनीमिया क्या है तता बच्चे किशोरियों, योतियों, गर्पवति एवं धात्री माताओं में इसका क्या प्रभाः होता है हीमोगलोबीन हमारे खून में पाई जाता है और हमारे शरीर में ऑक्सीजन पहुंच जाता है खून में हिमोगलुबीन की मात्रा एक स्तर से कम हो जाना अनीमिया कहलाता है इसके प्रमुक लक्षन है तवचा, चेहरे, जीव एवं आखों में लालिमा की कमी काम करने पर जल्दी ही ठकावट हो जाना, सांस फूलना या घुटन होना, काम में ध्यान न लगना और बातें भूल जाना, चक्कराना, भूख न लगना, चेहरे और पैरों में सूजन खून में हिमोगलोबीन की कमी को अनीमिया कहते हैं, अनीमिया एक स्वस्त परिस्थिती है जिसमें लाल रतकनों की संख्या, अथो उनके ऑक्सीजन वहन करने की छमता, शरीर की जैव क्रियाओं की आवशक्ताओं को पूरा करने के लिए और परियाप्त हो जाती है अनीमिया भी बुखार की तरह एक अभिव्यक्ती है, या कोई बीमारी नहीं है, इसका निवारन और उप्चार किया जा सकता है जार्खंड राजे में सभी लक्षित समुहों में अनीमिया की व्यापक्ता एक गंभीर समस्या है एन एफ एच एस फाइब दोज़ार उन्नीस से इकीस के अनुसार जार्खंड में छे से उन्सट माह आयू वर्ग के 67.5 प्रतिशत बच्चे 15-49 वर्ष आयू वर्ग के लगवग दो ती हाई यानि 65.3 प्रतिशत महिला है 65.8 प्रतिशत की शोरियां 15-19 वर्ष के और 56.8 प्रतिशत गर्ववती महिला हैं अनेमिया से पेड़ित हैं इस प्रकार हमारा आज का 72 समाप्त होता है यदि ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो ज्यान वर्धक लगी हो तो इसे अधिक से अधिक शेयर करें और लाइक करें एवं अपने कमेंट कमेंट बॉक्स में लिखें अगले वीडियो में सत्र तीन पर हम बात करेंगे और आप इंतजार करें अगले वीडियो का